दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे 1993 में रिलीज़ हुई एक एक्शन ड्रामा मूवी का, जिसका नाम है insaniyat Ke devta. और इस मूवी की लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं raaj kumar, vinod khanna, rajnikanth, jayaprada, वर्षा उसगांवकर, विवेक मुशरान, मनीषा कोइराला, रामी रेड्डी, रज़ा मुराद, शक्ति कपूर, यूनुस परवेज़, विकास आनंद, अजित वचानी, राकेश बेदी और अवतार गिल। इसके अलावा इस फिल्म को डायरेक्ट किया है केसी बोकाडिया ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर्स हैं आई ए देसाई और सलीम खान। आप बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो ये कहानी है दो जिगरी दोस्तों की, यानी बलबीर और अनवर, और इन किरदारों में हमें vinod khanna और rajnikanth दिखाई देंगे। और ये दोनों कभी पुलिस और कभी इनकम टैक्स के बहरूपिये बनकर बेईमान लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और उनसे रिश्वत की मद में पैसा लूटते हैं। और जहां एक तरफ ये लोग बेईमानी से पैसा कमाते हैं, वहीं ये दोनों एक अनाथ आश्रम भी चलाते हैं, जिसमें ये लोग अपनी तकरीबन सारी कमाई ही डोनेट कर देते हैं। इसके अलावा बलबीर और अनवर पारो और हुस्न बानो यानी जया प्रदा और वर्षा उसगांवकर को चाहते हैं। और इसके बाद कहानी अपना असर रुख तब लेती है जब एंट्री होती है रंजीत यानी अजित बचानी की, जिसके ससुर ने ही यह आश्रम की ज़मीन दान की थी। लेकिन रंजीत अब यह ज़मीन खाली करवा के यहाँ एक फाइव स्टार होटल बनाना चाहता है, मगर उसके शैतानी इरादे के आड़े आ रहे होते हैं इस आश्रम के रखवाले बलबीर और अनवर, जो किसी किस्म की भी दादागिरी नहीं चलने दे रहे। और फिर रंजीत इस ज़मीन के लिए मिनिस्टर भंडारी से मदद मांगता है, जो रंजीत को ठाकुर शक्ति सिंह यानी शक्ति कपूर से मिलवाता है, जो ज़मीन और जगह खाली करवाने का माहिर आदमी है। अब इसके आगे फिल्म की कहानी बेहद दिलचस्प हो जाती है, जहां जेलर राणा प्रताप सिंह यानी raaj kumar के साथ साथ और भी बहुत से किरदारों की एंट्री होगी और कहानी से जुड़े और भी बहुत से पहलू आपके सामने आएंगे, जिन्हें जानने के लिए आप लोग ये फिल्म देख सकते हैं। आप बात करें इस फिल्म की डायरेक्शन के बारे में तो director KC Bokadia action movies बनाने के माहिर हैं, मगर इतने सारे कैरेक्टर्स के साथ स्टोरी को हैंडल करना इतनी आसान बात नहीं है। लेकिन केसी बोकाडिया ने इस बार भी अपनी काबिलियत का एक बेहतरीन नमूना हमें दिखाया और एक वर्थ वॉचिंग मूवी बनाई, जिस पे उनकी जितनी तारीफ की जाए वो कम है। इसके अलावा फिल्म का स्क्रीन प्ले भी काफ़ी बारीकी से लिखा गया है, जिसकी वजह से फिल्म ऑडियंस को बाखूबी इंगेज करके रखती है। जहां फिल्म का फर्स्ट हाफ स्टोरी बिल्डअप और कैरेक्टर्स डेवलपमेंट के वक्त भी इतने अच्छे से लिखा गया है कि वो आपको कहानी से तो कनेक्ट करता ही है और साथ ही साथ काफ़ी एंटरटेन भी करता है। और फिल्म का सेकंड हाफ भी बेहद शानदार है, जो ऑडियंस को एंड तक कहानी से जोड़े रखता है और बहुत ही ज़बरदस्त एंटरटेनिंग एक्सपीरियंस देता है।
और बात करें डायलॉग्स राइटिंग की तो इस फिल्म की डायलॉग्स राइटिंग भी हमें टोटली इंप्रेस कर जाती है, जहां काफ़ी इम्पैक्टफुल डायलॉग्स लिखे गए हैं जो इस फिल्म के लेवल को और भी हाई कर देते हैं। इसके अलावा फिल्म के एक्शन सीक्वेंसेस भी काफ़ी ज़बरदस्त हैं, जिन्हें ड्रामेटिक अंदाज में फिल्माया गया है। और बात करें म्यूज़िक की तो फिल्म का म्यूज़िक भी बढ़िया है, जहां इस फिल्म के तकरीबन सारे गाने ही काफ़ी अच्छे हैं। आप बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो इस मूवी में हमें बहुत से काबिल एक्टर्स देखने को मिलते हैं। तो शुरू करते हैं vinod khanna से। तो वैसे देखा जाए तो vinod khanna अपने वक्त के टॉप एक्टर्स में से एक हैं और उन्होंने हमेशा की तरह इस बार भी अपना किरदार बेहद शानदार तरीके से निभाया और आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी। इसके अलावा raaj kumar की बात करें तो वो इस फिल्म में एक उसूल परस्त जेलर के किरदार में नजर आए और उन्होंने भी अपने किरदार के साथ बाखूबी इंसाफ किया और शानदार परफॉर्मेंस दी। और rajnikanth की बात करें तो rajnikanth की परफॉर्मेंस भी लाजवाब रही और उन पे यह किरदार काफ़ी सूट भी कर रहा था। और Vivek Mushran और Manisha Koirala ने भी अपने अपने किरदार के साथ बाखूबी इंसाफ किया। इसके अलावा Jaya Prada और वर्षा उसगांवकर समेत फिल्म की बाकी कास्ट ने भी अपने अपने रोल्स में अच्छा काम किया है। ओवरऑल देखा जाए तो insaniyat ke devta एक वेल डायरेक्टेड मूवी है, जिसमें इंटरेस्टिंग यूनिक स्टोरी प्लॉट के साथ साथ आपको मल्टी स्टार कास्ट की दमदार परफॉर्मेंस भी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों, insaniyat ke devta मूवी मैं आप सबको रेकमेंड करूंगा, आप सब भी इस शानदार मूवी को ज़रूर देखिएगा।